नागरिक्ता संसुदन कानून आज से देश्मर में लागू हो गया है कि इन सरकार ने देश में C.A. को 10 जनवरी 2020 से प्रभावी करने की खोशना की है इस समन्द में केंद्रिग्रह मंत्राले ने अधिसूशना जारी करते हुए कहा कि इस कानून के तहट पाकिस्तान, बांगलादेश और अफगानिस्तान से गयर मुस्लिम शननार्थियों को भारती नागरिक्ता प्रदान की जाएगी प्रदान मंत्री कारले ने जानकाली देती में बताया कि शनिवार को प्रदान मंत्री कौलकता में चार धरोवर इमारत को रास्ट को समर्पित करेंगे केंद्र ग्रमंत्र अमिश्वा गुजरात की दौरी पर है गांदे नगर में बिश्वास और साइबर अश्वस परियोजना के उदगाचन के अफसर पर अमिश्वा ने कहा कि केंद्र और राज सरकारों द्वारा प्रौधिकी के अधिक्तब उपयोग के माध्यम से दिवसी रास्तर्य प्रसिक्षन सिविर का अजिन किया जा रहा है इसमें कॉंग्रिस की नव गचित प्रदेश कमीटी के साथ जिलास शेहर अध्यक्षों का प्रसिक्षन दिया जाएगा प्रसिक्षन शिविर में चारों दिन यूपी कॉंग्रिस पभारी प्रयांका संसद्य संकल्प है कि जो पूरा जमू कश्मीर भारत का हिस्सा रहेगा यदि संसद ऐसा चाहती है तो गुलाम कश्मीर को भी हमारा होना चाहिए जब हमें इस दिशा में आदेश मिलेगा हम उचित कारवाई करेंगे कनोच में शुकरवार राध भीसन बस हादसा हो गया जीटी रोड हाईवे पर डवल डेकर बस और ट्रक में टककर हो गई जिसके बाद बस में भीशन आग लग गई इस हादसे में 21 लोगों के मरने की आश्रंग का चताई जा रही है वहीं 21 लोग जुलस गए है बस फरुकबाद की थी जो कनोच के गुरह संगा गंच से जैपुर जा रही थी इस बस में करीब 45 यातरी सवार थे हादसे में घायलोग को कनोच के अस्पताल में भट्टी कराया गया है देवरात आगपर काबु पालिया गया लेकिन बस पूरी तरह जल कर खाग हो गई हादसे के बाद घालोग को सरसाया होस्पिटल ले जाये गया मामने में प्रतक्ष दर्शियों का कहना है कि बस पूरी तरह से यात्यों से भरी हुई थी बस में आग लगने के बाद वहां अफरा तफरी का मोहौल बन गया प्रशक्ष दर्शियों का कहना है कि टकर के बाद बस में भीसन आग लग गई लोगों ने बस से निकलने की कोशुश की तरतक्ष दर्शियों की माने तो बस पूरी तरह से भरी हुई थी उत्यप्रदेश के कनोच में हुए वीसन सड़क हादसे को लेकर विदान मंत्री नरेंडर मोदी ने ट्विट करके शोक जताया है पियम मोदी ने लिखा कि हादसे के बारे में जानकर अत्यंत दुख पहुँचा है इस दुरघटना में कई लोगों को अपनी जान गवानी पड़ी है मैं अम्रतकों के परिजनों के प्रती अपनी समवेधनाय प्रकट करता हूँ साथ ही घायलों के सिग्र स्वस्थ होने की काम ना करता हूँ ग्रियमंत्रिया मिश्वा ने कहा कनोज में हुई सड़क दुरघटना से अत्यंतर दुखी हूँ इस बीशन हादसे में जिन लोगों ने अपने परिजनों और दोस्तों को खोया है उनकी इस अपोण्य च्छती पर अपनी समवेधनाय व्याफ्त करता हूँ और घायलों के सिग्र ही स्वस्त होने की काम ना करता हूँ कनोज में सड़क हादसे पर राउल गांदी ने ट्विच करके शोक जताया है राउल गांदी ने ट्विच में लिखा सड़क हादसे में बस और ट्रक के चकर में भीशन आग से 20 लोगों की मौत और उनके लोगों के घाल होने की खबर से आहाथ हूँ मृतकों के परिवार में मैं अपनी गहरी सम्वेदना व्यक्त करता हूँ और घालों के जल्द स्वास्थ होने की काम ना करता हूँ प्रांगा गांधी ने ट्विच किया कि कनौज में हुआ हाथसा बहुत दुखत है इश्वर दुखी प्रारीजनों को इसे सहनी की श्रक्ती दे कॉंग्रिस के प्रदेक्श अद्यक सचे लल्लू घटनास्तर पर पहुँचकर पीड़ोतों को सहरा दे रहे है इसक कठिन घड़ी में पीडिक परिवार वाले और यात्रियों को हर संभव मदद मिलनी चाहिए हाथसे की बाद यूपी जिप्ती सियम केशा मौरिया ने ट्विच किया है उन्होंने कहा कि जिला प्रिश्वासन को घायलों को बहतर इलाज मौया कराने के निर्देश दिये गए है उन्होंने घायलों की जल्द ठीक होने की काम ला की है सियम योगी आधितनात ने तुरंट कनौस अड़क हाथसे का संग्यान लेते हुए जियम और रेस्पी को मौकी पर जाने का निर्देश दिया उन्होंने घायलों को तुरंट मेजिकल सुर्विदा उपलब्द कराने के लिए कहा सियम ने अम्रितकों के परिचनों को दो दो लाग और घायलों को पच्चास पच्चास अजार रुपए देने की खोशना की है कनौस में हाथसे की बात कानपूर रेंज की आई जी मोहित अगरवाल ने बस का जायजा लिया उन्होंने कहा कि ऐसा लगता है कि 8-9 शव बस में है लेकिन पक्के तोर पर अभी कहना मुश्किल है इसलिए शवों का DNA टेस्ट कराया जाएगा वही उन्होंने कहा कि चिबरा मौ के पास कंट्रोल रूम भी बनाया जा रहा है जिसे परीजनों को सही जानकारी मिल सके आजसे का शुकार वही बस फरुकाबाद के बिमल चत्रवेदी ट्रांसपूर्च की है आजसे के बाद इसके ओफिस में ताला बंध है और कोई भी कुछ कहने को तयार नहीं है इसका चायजा लिया हमारे फरुकाबाद समवाद दाता ने आजसे के बाद शिबरा मौ की MLA अर्चुना पांटे और डिये रविंद्र कुमार अस्पताल पहुंचे और घैलों का हाल चाल लिया MLA अर्चुना पांटे ने घैलों के जल्द ठीक होने की उम्मीद जिताई है वहीं रविंद्र कुमार ने बताया कि बस फरुकाबाद से जैपुष आ रही थी गुरसा गंच में 25 लोग बस में चड़े थे जबकि छिबरा मवु में 17 लोग इसमें सवार हुए थे वहीं तीन लोग बस के स्टाफ थे हाथसे में जुलस गए 21 लोगों को सर्ज सहीया होस्पिटल लेह जाया गया उनमें 13 की गंवीर हालात को देखते हुए उन्हें तिरवा मेटिकल कॉलिज ट्रेफर कर दिया गया तो कनोर्च में एक बार फिर सड़क हाथसा हुआ है घने कौरे के चलते दो ट्रकों की चकर हो गई है आज सा इतना भीशन था कि चालक ट्रक में पसा रह गया गरामिनों ने ट्रक चालक को बाहर निकाला है देशबर में जारी विरूत प्रदर्शन की बीच नागरित्ता संसोधन कानूज आज से पूरे देश में लागू हो चुका है इसी कड़ी में उतर प्रदेश के मुक्य मंत्र योगी आदितनात देश के दूसरे राजकों में भी सभाई करेंगे योगी आदितनात नागरित्ता संसोधन कानून पर आज मद्द्देश के ग्वालियर वे जंसभा को सम्भोधित करेंगे सियम्योगी आधितनाथ ने साफ कर दिया है कि राजस्प विभाग में चकबंदे विभाग का विलैन नहीं किया जाएगा सिये से मुलाकात के बार प्रदेश के तैसिलदार संग ने इस बात की जानकारी दिया संग के पदादिकारियों के वताविक इस फैसले से राजस्प विभाग को बड़ी राहत मिली है मुलाकात के दौरान ही सिये ने मुक्य सचेव से तैसिलदारों की तमाम समस्याओं को प्रात्मिक्ता के आधार पर हल कराने की भी बात कही है SSP बैवो कृष्णा के बाद अब उनके करीबी पुलिस कर्मियों पर कारवाई शुरू हो गई है वारल वीडियो की जाच में मेरच के पत्रकारों से बचसलूकी करने वाले सियो का तबादला हो गया है इसके अलावा नॉयड़ा में तनार सियो श्वेताब पांजे को भी हटाया गया है श्वेताब पांजे, सीबी, आईसीडी भेजे गए हैं सियो के साथ नॉयड़ा के तीन कोतवाली हटाय जा रहे है थानाप्रभारी सेक्टर 20 के राजवीर चोहान, थानाप्रभारी पेस्तीन के देविन सिंग यादव, थानाप्रभारी नॉलेच पार्क बलजीत सिंग भी कारवाई की जड़ में है तीनों कोतवाल भी हटाय जा रहे है केंद्र मंत्री और चिंदौली से सांसर जॉक्टर महिन राथ पांटे ने कर्मराश्रा नदी पर बन रहे है डायवर्जन रूट का अनिरक्षन किया है इस दोरान उन्होंने मीडिया से बात करते वे विपक्ष पर जम कर निश्राना साधा उन्होंने प्रियांका गांधी के वारनसी दोरे पर भी प्रतिक्रिया देते में कहा कि प्रियांका पहले भी जलमार्ग से आई है आज भी आई है इसमें कोई फर्क नहीं पढ़ने वाला वेश मोदी युग में अच्छा प्रशासन सेवा और विकास का आनंद ले रहा है लखनों के अवेद शुल्प ग्राम में हुनर हाट का आउजन किया गया जिसका उदखाट और मोखी मंत्री योगी आदित नात ने किया इस आउजन में केंद्री मंत्री मुक्तार अबास लकवी और उप मुखी मंत्री दिनेश शर्मा भी शाविल हुए हुनर हाट का आउजन 21 जन्वरी तक चलेगा आज से लगता तीन दिनों तक पूरा शहर गुरगपूर मोशब की रग में सराबूर रहेगा जमी से आस्वान तक मोशब की छटा दिखेगी दिन बर खेल से लेकर विविन प्रतियोगिताओं का दौर चलेगा तो शाम से लेकर आधी राद तक सांस्क्रितिक कारिक्रमों की धूम बचेगी मोशब में हर दिन अलग-अलग कलाकार मनोरंजन का मंच सम्हालेंगे ग्रेटनोडा में साथ जन्वरी को हुए गौलब चंदिल हत्याकांच में लापरवाही बरतने वाले पुलिस कर्वियों पर बड़ी कारवाई की गई है बिसरक प्रभारी समेट साथ पुलिस कर्वियों को निलंबित कर दिया गया है इसके लावा गौर्ड सिटी और चेरी काउंटी चौकी इंचार्ज समेट तीन को लाइन हाज़र किया गया है आजी के निदेशन में लखनोड स्टी एफ को बड़ी सफलता मिली है लखनों के सरोशनी नगर ठाना छेत्र में पुलिस और बदमासों के मुडवेड में इनामी बदमाश श्रमीम हसन पकड़ा गया है बदमाश किसी बड़ी वारदात को अंजाम देने की फिरात में थे पकड़े गए बदमाशों के पास से नौ एसन के पिस्टल, कार्टूस, खोके, स्कूची और मुबाइल बरामत किये गए है कुशनगर में स्कूल बस के ड्राइवर की बड़ी लापरवाही सामने आई है बोदरवार कस्पे से बच्चों को लेकर आ रही बस अच्छानक पलच गई बस में करीब 20 बच्चे सवार थे, हाथसे में सभी बच्चों की चोटे आई है वह एक बच्चे को गंवीर हालत में गोरक को रैफर कर दिया गया है हाथसे के वक्त बस ड्राइबर मुबाईल पर बात कर रहा था मतुरा के च्छाता गाउ में भयानक सड़क हाथसा हुआ है हाथसे एनेश टू पर हुआ जहां सड़क किनारे खड़े साथ लोगों को तेज रफतार कार ने रौन दिया सभी घायलों को अस्पताल में भरती कराया गया है जिसमें से चार लोगों की हालात गंबीर बनी हुई है कानपूर सागर राश्ची राजमार्ग में देज रफतार का कहर देखने को मिला महोबा सदर कोतवाली छेत्र के पलका गाउं के पास एक कार बेकावू होकर पेड़ से टकरा गई हाथसे में कार में सवार तीन लोगों की मौके पर ही मौत हो गई जबकि तीन लोग गंबीर रुप से घायलो गए सभी लोग एक कारिक्रम में शामिल होने के लिए कानपूर से छतर पूर जा रहे थे उसी दौरान के हाथसा हुआ पताबगर के फूलपूर गाव में पिकप का एकसल टूटने से बड़ा हाथसा हो गया है अंतिन संसकार से घड़ लोटने समय ग्रामिनों से भरी पिकप एकसल टूटने से पलट गई जिसमें दो लोगों की मौत हो गई वही गंबी रूप से घायल आठ लोगों को प्रियागराश में रैपर कर दिया गया है बिजनौर के नगीना रेलवे स्टेशन के माल गुदाम की पास डाउन लाइन पर मालगाडी के दो वैगन के दस पईये पटरी से उतर जाने के कारण अफराग तफरी मच गई इन पईयों के ट्रैक से उतरने के करीब चार किलोमेटर ट्रैक के स्लीपर मामुली रूप से छतिग्रस्त हो गया है चलती मालगाडी से जोड़ जोड़ से अवाजर आने की सूचना मिलते ही रेलवे विभाग में हड़कम मच गया और आनन फानन में मालगाडी को नगीना रेलवे स्टेशन पर रोका गया मुझफर नगरवेक यूवक का शव मिलने से संसनी फैल गई है सरकुलर रोज स्तेतराज के इंटल कॉलेज के सामने लाने में यूवक का शव बढ़ा मिला जिसकी पहचान नहीं हो पाई है ग्रामीनों की सूचना पर पुलिस मौके पर पहुंची है और शव का पोस्ट माटम कराए गया है मौके मदुबन इलाके में नदी के कचान से किसार दशवत में है घागरा नदी खेट के साथ ही साथ पूरे गाउं डूबने की कगार में है बिन टोलिया गाउं की लोग प्रशासन तक अपनी परियाद पहुंचाने के लिए जल समाधी का रास्ता अपनाया है इतनी ठंड में भी आदे कपड़े पहने वे लोग नदी में खड़े हुए है लोगों ने कहा है कि गाउं और खेट को बचाने के लिए कई जगा गोहार लगाई गई लेकिन किसी ने नहीं सुना इसलिए मजबूर होकर जल समाधी का रास्ता अपना ना पड़ा ननिताल जले में इस बार कोरे और पाली की वज़ा से 1200 हेक्टियर में टमाटर की फसल बरमाद हो गई है प्रशासन अब बड़े पैमाने में खराब हुए टमाटर की फसल के मुआवज़े के लिए सर्वे की बात कर रहा है उब जलादिकारी विवेक राय ने कहा कि प्राकृतिक आपडा की तहट जितने प्रतिशत फसल का नुकसान पाया जाएगा उसके हिसाब से किसारों को मुआवज़ार दिया जाएगा स्वामी विकनन्दा की जयनती के अफसर पर उत्राखंट सरकार की और से उत्राखंट यंग लीडर्स कॉंक्लेट 2020 का आउज़न किया जा रहा है मुखिमंत्री त्रिवेन सिंग रावत ने निर्देश पर आयोज़त हो रहे दो दिवस्ते कारिक्रम में राज और राज के चारों और से आए हुए यूवा और नवदित बुद्धी जीवी वर्ग भाग लेंगे बारत जन्वरी को त्रिवेन सरकार की काबिनेट बैठक होगी रविवार को नववर्ष में दूसरी एगेशाल राज का ऐम च्रार बजे सचिवालन में होगा काबिनेट बैठक में सरकिल रेट नधारत समेथ कई एहम मुद्दों पर फेसला हो सकता है इस साल का पहला चंदीगरहन खत्म हो चुका है इसके अबनी चार घंटे से जादा की थी साल के पहले चंदीगरहन की खास बात ये रही कि दुनिया के अन्य भागों के साथ ये भारत में भी दिखाए दिया ये गरहन शुकरवार रात से करश्वरिवार तड़के करीब दो बच कर चवालस मिनट तक रहा था चंवरन भारत समेट यूरॉप ऑस्ट्रिलिया और अफ्रिका के कई हिस्सों में भी दिखाई दिया था नैसाल में ठंड को देखते वे इंजनरेल वे कैट्रिंग एंड टूरिस्म कॉर्परेशन ने गोवा पंची घूमने की इच्छा रखने वाले लोगों को शानदा सौगार दी है इसके लिए I.R.C.T.C. ने लखनों के ये टूर पैकेज तयार किये हैं गोवा और पंची के लिए जन्वरी और फर्वरी में चार-चार दिन के दो टूर पैकेज तयार किये गए हैं जिसे लोग कम समय में गोवा सेर कर सकेंगे केरल के मरादू में अवैद इमारतों को गिराया जा रहा है अवैद इमारतों को ढ़ाने की ये कारवाई शनिवार और अविवार दो दिन चलेगी मदारू में अवैद अपार्टमेंट्स को ढ़ाने के मदनजर शनिवार को इलाके में धारा 144 लगा दी गई है जिसके बाद मरादू में अव्याद अपार्टमेंट को पस्ट कराने का काम शुरू कर दिया गया है इसी कड़ी में जब हॉली पैथ अपार्टमेंट टावर को ढ़ा गया तो पल भर में ही बहु मंजला इमारत जमी दोज हो गई जमुकश्मीर में फिर पाकिस्तान की नापाक हरकत सामने आई है पाकिस्तान सीस्वायर तोड़ कर पुंच जिले के जिगवार और गुलपार सेक्टर में भारी गोलबारी कर रहा था जिसके भारतिय सेना ने भी मुहतोड़ जवाब दिया है इरान ने शनिवार को स्विकार लिया है कि उसकी सेना ने मानवेद चूक के चलते अंजाने में युक्रेन के विमान को मार गिराय था जिससे उसमें सबार 116 लोगों की मौत हो गई थी यह बयान शुनिवार सुबा आया जिसमें कहा गया था कि मानवेद चूक के चलते गिंदुल खटना हुई इससे पहले इरान ने कई दिनों तक विमान को गिराने की बात से इंकार किया था लेकिन अमेरिका और कनाटा ने कहा था कि उन्हें विश्वास है कि इरान ने ही विमान को मार गिराया है अमेरिकी राश्च्पती डोनाल्ड ट्रम्प ने कहा है कि मारे गए इरानी जनरल कासीम सुलिमानी चाड़ अमेरिके दुतवासों पर हमला करने की योशना बना रहा है जिसके क्यारवाई में उन्होंने सुले मानों की हत्या का भारी जोखें उठाया वहीं अमेरिका के अधिकारियों ने खुलासा किया है कि जिस दिन अमेरिकी सेना ने इरान के जनरल कासिम सुलिमानी की हत्या की थी उसे दिन वो इरान के एक और वरिस्ट कमांगर अब्दुलरजा शेहलाई को भी मार गिराया चाहता था इराक ने अमेरिका से कहा है कि वो अपने सैनिको को यहां से वापस ले जाने पर विचार करें जिससे अमेरिका ने अस्विकार कर लिया है इराक चाहता है कि इरान और अमेरिका की जंग का मैदान इराक ना बने इसलिए अमेरिका इराक से अपने सैनिको को हटाए इराग के कारिवाहक विधान मंत्री आदिल अब्दुल महंदी ने अमेरिके विदेश मंत्री माइक पाम्पियों को फोन कर सेना वापसी पर विचार करने के लिए कहा बारत ने श्रुलंका को पुनि में केल गए आखरी और निनायक टीट्वेंटी मैच में 58 रनों से मार देकर तीन मैचों की टीट्वेंटी सिरीज पर 200 से कप्चा कर लिया है और इसके साथ ही 2020 की पहली सिरीज अपने नाम कर ली है ICC की क्रिकेट समीटी चार दिन के टेस्ट मैच को लेकर चर्शा करेगी लेकिन इस बात की पूरी संभावना है कि BCCI इस पर राजी नहीं होगा क्योंकि भारती बूच ने कप्तान विराज कोहली और कोछ रविशास्त्री के साथ जाने का फैसला किया है और ये दोनों चार दिन के टेस्ट मैच का विरोध कर चुके है कल पूने में खेली गए आकरी T20 वुकाबले में एक विकेट लेते ही बुमरा में अपने नाम एक रिकॉर्ड कर लिया है कल बुमरा ने पहला विकेट लेते ही बुमरा T20 इंटनाशनल में भारत की तरफ से सबसे अधीक विकेट लेने वाले गेंधबाच बन गह है वुम्रा और चहल 52-52 विकेट लेकर पहले स्थान पर है वर्ल्ल चेंपियन भारत की स्टार बेट किंचन क्लाडी पीवी सिंदू मलेशिया मास्टर्स टूनामेंट से बाहर हो गई है कौर्टर फाइनल मुकाबले में सिदू की चौनी ताइपे ताइजू इंच से 21-21 ने हराकर टूनामेंट से बाहर कर दिया दिपिका पदुकॉन की फिल्म चपाग की पहले दिन की कमाई पर विरोध का असर दिखा है पहले दिन भारत में 5 करोड तक की कमाई की है जबकि शपाग के पहले दिन की कमाई का अनुमाँ 6-8 करोड लगा जा रहा था वहीं शपाग के साथ लीसमी अजे देजन की फिल्म ताना जी, डंसंग वॉर्यर ने पहले दिन 16 करोड की कमाई की है मौलवुच फिल्म यूदेशुए करनजोहर इस समय ताजमाल का दीदार करने आगरा आय हुए है करनजोहर ने बताया कि ताजमाल की खुपसूर्पी बेमिसाल है करनजोहर ने कहा कि वो जल्द आगरा मे उद्पर्म की शूटिंग कर सकते है तास दीदार से पहले करण जोहर पतेपूर सीख ली भी गय थे रनवीर सिंग की Most of Edited Film 83 का पोस्टर रिलीस कर दिया गया है पोस्टर में सिर्फ 83 लिखा हुआ दिख रहा है रनवीर ने इस फोटो को शेयर करते हुए लिखा It's Coming इसके बाद रनवीर ने फिल्म से पहले करेक्टर का पोस्टर भी रिलीस किया था दरसल सुनील कावस्कर का करदार ने बार है ताहिर राज भसीन का पोस्टर रिलीस किया गया है पोस्टर में ताहिर सुनेल गावसकर की तरह बैसिंग करते वे दिखाई दे रहे सल्मान ने अपनी आने वाली फिल्म का एलान कर दिया है उन्होंने ट्विट करके बताया कि उसकी नई फिल्म कभीई एत कभी दिवाली होगी सल्मान के इस ट्विट के बाद अक्षे कुमार ने उन पर चुटकी लेते में लिखा कभी ईद कभी डिवाली के लिए मेरे दोस्तों साजित नाध्यवाला सल्मान खान और फरहाद सामजी को बढ़ाई आप सभी को शुब कामना है इसके सीक्वल के लिए एक सुछाओ भी है कभी ईद कभी क्रिस्मस